कि अस्सलाम अलेकूंग वाइस नमस्ते सस्रिया काल हाजिर एक न्यू ब्लोग के साथ काई काई साथ काई साथ को पता है कव दर आके बैठा है और जो देखो मैं दिखाता हूं को कहा है वो यह रहा सफीद पठा के बैठा है और मेरे दो कव उतर गाई जा चुके हैं और कौन कौन से गया है वह अभी मैं आपको बताता हूं पहले मैं इसको पकड़ लेता हूं उसके बात बताता हूं बहुत मुश्किल से उतराए गाई थी यह वहां बैठा हुआ था आकम से कम उसको 20-25 मिन लग गए मैं यही देख रहा था कि अगर मैं वीडियो बनाऊंगा तो फि देखो गाई चपल इसलिए फेक अमारी काई था कि कबूतर उड़ें उड़नी देते नुकि खाना होना खा लिया था तो इसलिए विल्कुल भी नहीं उड़ रहे थे तो मैंने इसलिए चपल फिक्के मार देतो यह वैठावा सफेद पठा यह रहा है तो देखते हैं भी क् मैं इदर दाला नीचे इसके पास ही मदरास ही पठा लग रहा है गाई बहुत जैन मैंने बिल्कुल सुता हुआ एक दम पतला सा बहुत हल्का कभूतर गाई बैठी नहीं रहा था मैंने इतने कोशिश करीब इठा लें कि मगर अब जाके बैठा ही काफी देर बात तो पहले पर जाके बैठ गया है वो रहा वो बैठावा अभी मैं आपको दिखाता हूं वो रहा है कि दो को यह रहा है यह बैठ गया अभी गाइस में नीच उतारता हूं फिल्म आपको दिखाता हूं दुबारा से है आइनली गाइस बखात गया बहुत चलाका था वो देखो वो जा रहा है है के तो हो दिखना ना आपको हां थो गाइस वो भाग चुका को नि ones ख बठता सब्स जले कही है और वो भी गया को यह देखा कोई कर दो देख लेना ऐस लोग से अपसे आप बहुत ज्यादा भारी हो गया था बहुत ज़्यादा भारी मतलगे रहना खाखा कि इतना इतना खाया था उन्हें चाबल भूत खाली थे बुझे नहीं पता था गाईस वह मैं अएसे उड़ा था कभू तर इस साइड से चुकि वह उससाइड से ना आ बेट तो मैंने इस साइ मेरे यह देखो चोट लग गई मेरे जोर के दो को शाम का टाम हो चुका कभूतर बंद होने के लिए डाड़ी है इसको लगा पता नहीं पकड़ी लेंगे मुझे कर्लू रही है मेरा कर्लू को उठातों गई तो मिलते का इस व्लॉग में तो क्या करना लाइक शेयर और सब्सक्राइब वाई